हेलो एवरीवन, एसएससी ने तिरालीस सौ वैकेंसी पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यह notification sub inspector in Delhi police and centre armed police force examination 2022 के लिए जारी किया गया है। इसके ऑनलाइन स्टार्टिंग फॉर्म की जो डेट है वो दस अगस्त है और लास्ट डेट तीस अगस्त है। इसकी last date and time for making online the fees payment की जो डेट है वो इकतीस अगस्त है। वहीं इसके जो एग्जामिनेशन की डेट है वो नवंबर 2022 में रहेगी। अगर बात की जाए इसके पे स्केल की तो sub inspector GD in CAPFS में जो पे स्केल आएगा वो रहे, वो रहेगा आपका लेवल सिक्स का, और यानी कि आपको पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक का पे स्केल मिलेगा। वहीं अगर sub inspector executive male female in Delhi police की बात की जाए तो इसमें भी आपका जो पे स्केल है वो लेवल सिक्स का ही है, यानी कि दोनों को लिए पे स्केल सेम है। बात की जाए अगर वैकेंसी डिटेल की तो वैकेंसी में आपका sub inspector executive in Delhi police में जो मेल की वैकेंसी है टोटल वो दो सौ अट्ठाईस है। इसमें सभी category general, OBC, SC, ST, EWS सभी के लिए वैकेंसी है। और अगर बात की जाए तो sub inspector in Delhi police female की तो इसमें टोटल वैकेंसी एक सौ बारह है और इसमें भी आपका general, OBC, SC, ST, EWS सभी के लिए वैकेंसी अवेलेबल है। अब बात की जाए sub inspector GD in CAPFs की, इसमें BSF, CISF, CRFF, I T B, I T B P, S S B, तो इसमें इन सभी की टोटल वैकेंसी मिलाकर तीन हज़ार नौ सौ साठ है। और इसमें भी सभी कैटेगरी के लिए यानी कि general, E W S, O B C, S C, S T सभी के लिए वैकेंसी अवेलेबल है। मेल फीमेल दोनों इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर टोटल अगर अब ओवरऑल अगर टोटल वैकेंसी देखी जाए तो इन सभी का जो सम है वो तिरालीस सौ है, यानी कि चार हज़ार तीन सौ टोटल वैकेंसी है। अब बात कर लेते हैं इसके एज लिमिट की। आ, इसमें जो एज लिमिट रहेगी मिनिमम आपकी ट्वेंटी ईयर्स है और मैक्सिमम आपकी twenty five years age limit रहेगी। इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। इसमें जो एस सी एस टी है उनके लिए फाइव ईयर्स है, ओ बी सी के लिए थ्री ईयर्स है, एक्स सर्विसमैन के लिए three years after after deduction of the military service rendered from the actual age on the closing date. तो ये है इसमें आपका एक्स सर्विसमैन के लिए कुछ कंडीशंस और कुछ और भी इसमें एज रिलैक्सेशन दिया गया है अलग अलग कंडीशंस के लिए। अब बात कर लेते हैं इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो जो इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, आपको किसी भी स्ट्रीम में डिग्री होना चाहिए आपके पास, चाहे आप आर्ट हो, साइंस हो, एग्रीकल्चर हो, इंजीनियरिंग हो, मेडिकल साइंस हो, किसी में भी आपके पास डिग्री होना चाहिए तो आप इसके लिए एलिजिबल है। यदि आपकी एज ट्वेंटी से मिनिमम ट्वेंटी ईयर्स और मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स है, यानी कि ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव के बीच अगर आप है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। अगर बात की जाए इसके एप्लीकेशन फ़ीस की तो जनरल के लिए हंड्रेड रुपीज़ है और बाकी जो एस सी एस टी है उनके लिए आपका और वुमेन के लिए उसकी फ़ीस नील है, कुछ नहीं है उनके लिए फॉर्म, वो फॉर्म फ्री में भर सकते हैं। वहीं ओबीसी के लिए भी हंड्रेड रुपीज़ ही है।
अब बात कर लेते हैं इसके centre centre of examination. Centre of examination आपको आपको स्टेट के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। वहीं अगर बात की जाए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की, यानी कि इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। एग्जाम पैटर्न इसका, इसमें दो एग्जाम होंगे, पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड। उस, उसके बाद आपका पीएसटी होगा यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसके बाद पीईटी होगा यानी कि फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। तो ये इसका कुछ सिलेक्शन प्रोसीजर है। तो अगर इसमें पेपर फर्स्ट की बात की जाए तो जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग के आपके पचास क्वेश्चन होंगे जो पचास मार्क्स के होंगे। वहीं general knowledge and general awareness के आपके फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के होंगे। वहीं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के होंगे। वहीं इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के होंगे और आपको टाइम मिलेगा टू आवर्स का। पेपर अगर सेकंड की बात की जाए तो इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन यानी कि टू हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे और टाइम जो होगा वो टू आवर्स होगा। तो ये इसका एक एग्जाम पैटर्न है। अब बात की जाए अगर इसके सिलेबस की, तो सिलेबस आपको इसको यहाँ पे डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है। तो पेपर फर्स्ट के लिए देखिए ये पूरा का पूरा सिलेबस है, इसमें जनरल, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के लिए। तो आप इसको पोज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पोज करके इसको रीड कर सकते हैं। ये कुछ इसका सिलेबस है। जो सिलेबस होता है मोस्टली एग्जाम में जो सिलेबस रीजनिंग के लिए आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वही जर्नल इसमें सभी टॉपिक्स ऐड किए गए हैं। वही general knowledge and general, general awareness के लिए भी वही कुछ टॉपिक्स है इसमें। देखिए क्वांटिटी एप्टीट्यूड का सिलेबस पॉज करके आप वीडियो को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वहीं इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के लिए, उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन जो पेपर सेकंड है उसके लिए भी यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है, यानी ग्रामेटिकल पोर्शन इसमें है। अब बात कर लेते हैं इसके फिजिकल टेस्ट की, यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में क्या रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की फॉर द ऑल पोस्ट। तो कैटेगरी ऑफ कैंडिडेट्स यानी कि जो मेल कैंडिडेट्स डेट है, except expect except those listed of serial number second और थर्ड, यानी कि सीरियल नंबर सेकंड और थर्ड को छोड़कर उन कैंडिडेट्स के लिए कंडीशन है, यानी कि उनका क्या रहेगा, हाइट जो रहेगी वन सेवेंटी रहेगी, चेस्ट उनका एट्टी, अनएक्सपेंडेड और एक्सपेंडेड करके एट्टी फाइव। वहीं जो कैंडिडेट्स हिल से बिलोंग करते हैं उनके लिए जो आपकी हाइट है वो वन सिक्सटी फाइव है और चेस्ट जो एन एक्सपेंड एक्स एन एक्सपेंडेड है वो एट्टी है एक्स और एक्सपेंडेड करके एट्टी फाइव। वहीं अगर बात की जाए तो जो कैंडिडेट्स शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं उनके लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव है। वहीं जो उनका चेस्ट है अनएक्सपेंडेड वो सेवेंटी, सेवेंटी सेवन है और एक्सपेंडेड है एट्टी टू। वहीं अगर फीमेल कैंडिडेट्स की बात की जाए तो except those list at serial number fifth and six six, यानी कि फिफ्थ और सिक्स को छोड़कर जो फीमेल है उनके लिए जो हाइट है वो है वन फाइव वन फिफ्टी सेवन और इसमें, इसमें उनका और कुछ दिया नहीं है, इसमें डैश का चिन्ह उन्होंने लगाया हुआ है। बाकी फीमेल कैंडिडेट जो हिल से बिलोंग करती है उनके लिए जो हाइट है वन फिफ्टी फाइव है और all female candidates belonging to the schedule tribe उनके लिए वन फिफ्टी फोर है। वहीं अगर वेट की बात की जाए तो वेट उन्होंने corresponding to height for the all post के लिए रखा हुआ है। फिजिकल एंड एंडुरेंस एंडोरेंस टेस्ट की अगर बात की जाए फॉर द ऑल पोस्ट, तो फीमेल मेल कैंडिडेट्स के लिए इन्होंने 100 metre race in the 16 second one और आपका सेकंड है इसमें one point six kilometre race in sixteen five minutes, long jump आपका है इसमें three point three point six five metre in three chances. अच्छा, फिर इसमें हाई जंप है आपका one point five metre in three chances. Shot put है इसमें six lab six L B S और four point five metres in three chances. उसके बाद for female for female candidates की अगर बात की जाए तो इसमें हंड्रेड मीटर रेस है in eighteen second, hundred metre race है इन फोर मिनट्स, लॉन्ग जंप है आपका two point seven metre in three chances, high jump है आपका zero point nine metre in three chances. तो ये कुछ इसकी बेसिक सी जानकारी थी और आई होप आपको इसमें आ, सभी कुछ समझ आ गया होगा। बाकी काफ़ी डिटेल में नोटिफिकेशन है, बाकी आप इस नोटिफिकेशन को डिटेल में रीड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए wish you all the best, thank you.